आधरने यहां आधरने राहूल गांदी जी अखिल बारती कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष और कॉंग्रेस पार्टी के सभी वरिष्ट नेता और यहां पर पदारे हुए मेरे भाईयों और मेडिया के मेरे सारे मित्रों और डाक्टर बाबा साब अम्बेड करके अनुयाई और कॉंग्रेस पक्ष के चितने भी निष्टावंत कार्य करता यहां आए हैं उनका मैं बहुत ही शुक्रिया दा करता हूं और चंद बाते जो आज के दिन हमारे नितीन जी ने जो ये मीटिंग और्गनाईज की है और देश के कोने कोने से सारे नौजवान इस समिदान बचाओ के अंदोलन में शामीज लोने के लिए और मानेवर राहुल ची के विचारधारा पे और उनके आदेश पे चलने के लिए आपने जो पीड़ा उठाने का तई किया है इसलिए मैं सभी को धन्यवाद देता हूँ समिदान को बचाना इसकी रक्षा करना सारे भारतियों का काम है केवल यह दलितों का नहीं है समिदान अगर बचा तो इस देश में डेमोकरसी बचेगी समिदान अगर रहा तो आपको बोलने की आजाद ही मिलेगी समिदान अगर रहा तो हमारे सेक्यूलर उसूलों की हिपाज़त होगी समिदान अगर बचा तो हल्प संक्याक और बैकवर्ड क्लासेस और सारे नागरिकों का हिपाज़त होगा अगर समीदान नहीं होगा समीदान अगर बदलेगा देश में निश्चित रूप से बड़ी क्रांती होगी और समीदान बदलने की बात जो आज BJP और RSS के लोग कर रहे हैं उनको हम यह बताना होगा समीदान को बदलने की अगर बात करेंगे हम सारे लोग एक होकर इकठा होके उसका मुखाबला करेंगे इस देश में हर 15 मिनिट में दलीत के खिलाप अप्रा मिनिट में हर सब्दा एवरेज 11 दलीत देश में मारे जाते हैं 6 दलीत मैनाओं को हर दिन यह वन अताचार होता है और पिछले 7-8 साल में तो इतने खास कर ये चार साल में तो इतने अन्याय और अत्याचार हो रहे उसके बारे में बात करने वाले कोई नहीं है अगर हम पार्लमेंट में आवाज उठाने की बात करते हैं तो मोदी की सरकार और सारे बेजेपी के लोग गड़बर मचाके सदन को समाक कर देते हैं आईसी है कि सितिय आज बनी है समिधान के तहट आज हमारा पार्लमेंट नहीं चल पा रहा है क्योंकि पार्लमेंट अगर चला तो मोदी जी पोछ जवाब देना पड़ेगा क्यों इस देश में इत्यात्याचार हो रहे हैं क्यों महिलाओं के उपर इतने बलतकार हो रहे हैं क्यों किसानों की आत्मात्या हो रही है क्यों खास करके बैंकों में लूट हो रहा है जिसका पैसा लेकर नीरों मोदी जैसे मेरू जो गुजरात के बेपारी है ये सारे लोग भाग रहे इसकी चर्चावा होगी और उनका जो करॉप्शन है वो बहार आएगा और जहाज खरीदने में रैफल जहाज खरीदने में उन्होंने जो गोटाला किया है ये सारी बातों की चर्चाव होगी तो इसी लिए उन्होंने पार्लमेंट बंद कर दिया और आज समिधान इसलिए हमको बचाना है सिर्फ उनके लिए नहीं हमारे लिए इस देश के जनता के लिए और खास कर रिजर्वेशन जो दलीतों को आज मिला है बैकपर्ट क्लासस को मंडल कमिशन के तहग जो मिला है और सारे कारिक्रम जो संक्याकों को मिले हैं वो सारी चीजें समیधान के तहँ मिले हैं समीधान को हिबाजत करना हम आथ सब का काम है वो तो समयदान को तोड़ने की बात करते हैं वो तो यह कहते हैं कि समयदान बदलो और बार बार उनके मंत्री मुधी जी के मंत्री यह कहते हैं हम सत्ता में जो आये हैं समयदान को बदलने के लिए आये हैं हम समयदान को बदल के रहेंगे और भागवत जी भी यह कहते हैं कि समझदान बदलना जरूरी है बहुत दिन हो गया इसमें बदलाव लाना चाहिए तो यह आईसी उनकी विचारदारा है अगर आईसे लोगों को हम और मजबूत करते जाएंगे तो यह समझिये कि इस देश में एक तो लोकतंत्र भी नहीं बचेगा और समझदान भी नहीं बचेगा इसलिए हम सब मिलके इसकी इफाज़त करना जरूरी है और मैं यह कहूंगा कि आज राहूल गांडी जी आये हैं वो हमेशा दलितों के बारे में बहुत अच्छी राहे रखते हैं और मनुवार के खिलाफ दटकर उन्होंने बहुत से जग़ा उन्होंने अपनी बात रखी चाहे वो किसी को पसंद हो चाहे नव हो लेकिन वो इनसाफ की बात करते हैं और इनसाफ के लिए लगने का पीड़ा उन्होंने उठाया है तो दोस्तों मैं एक बात आपको खास करके बताना चाहता हूँ एक हम बहुत से लोग जुलूसों में आते हैं मीटिंगों में आते हैं और यहाँ पर भाशन सुनके जाते हैं लेकिन उसके बाद हम काम नहीं करतें इसलिए बाबा साब अम्बेडगर ने एक बात कही थी विचार आचार और प्रचार यह तीन चीज़ें बड़ी महत्वगी है एक तो आपके पास विचारदारा होना चाहिए जिन विचारों के उपर आप चलना चाहते हैं अगर बाबा साब के विचार पर चलना चाहते हैं पंडि जवरला निरुजी के विचार के उपर चलना चाहते हैं तो उसको मजबूत बनाईए उस विचार का प्रचार होना चाहिए और आचर्ण में लाना चाहिए इसलिए ब तो वो कोई भी सारे देश में नहीं फैल सकता तो इसलिए हमको आचार विचार और प्रचार का महत्व रखना है दूसरी बात इस समाज को अगर शक्ति मिली है समिदान से तो खास कर बाबा साब अंबेड कर भी यह कह देख है समिदान कितना भी अच्छा हो अगर समिदान को चलाने वाले लोग ठीक नहीं है तो समिदान बुरा हो सकता है अगर समिदान कितना भी बुरा हो उसको चलाने वाले लोग अगर ठीक हो तो ठीक होता है तो आज वही समिदान को कांग्रेस पार्टी ने चलाया और सब को नयाई दिया वही समिदान को हमने सामने रखा पेट पर रोटी देने के लिए फुट सेक्यूरिटी लाए नरेगा स्कीम लाए और खास करके राइट टु एजुकेशन लाए जो जो बाबा साब अम्बेड कर लाते थे लाये थे जो डारेक्ट्व प्रिंस्पल्स में उन्होंने लिखा है उस सारी चीज़ को स्रीमती स्वनिया ग पेट भर खाना मिल रहा है उनके बच्चों को एदुकेशन मिल रहा है इसको हम याद रखना चाहिए इसलिए इसकी हिपासत करना किसी और के लिए नहीं है केवल कांग्रेस पाटी के लिए नहीं है हमारे लिए हमारे अस्तित्व के लिए है अगर समिदान नहीं है तो अप लेकिन ये दुर्भाग के है मेरे पर्टी में बहुत कम लोग हैं। जादा से जादा बीजेपी में हैं। दूसरे दूसरे पार्टी में हैं। लेकिन आज उनकी आवाज बंद हो गई है। दलितौं पर उत्याचार होता है, राजस्तान में बात नहीं करते। यूपी में होता है बात नहीं करते हरियाना में रोज होता है बात नहीं करते हर जगे कन्या कुमारी से लेकर कश्मिर तक होता है कलकता से लेकर सौराश तक होता है लेकिन इसके बारे में बीजेपी में जितने भी MPs है वो चुप है क्यों चुप है तो वहाँ पर बोलने की आ लेकिन वहाँ पर बीजेपी में बोलने की आज़ादी नहीं है कांग्रेस पार्टी हमेशा ऐसे चीजों के लिए कहिने के लिए हमको आज़ादी जिति हैं हम जाकर अपने लीडरों से कहते हैं यह चीजे इसमें तब्दिली लाना चाहिए हमारे लीडर सुनते हैं उसके नहीं खोला कितने भी हत्याचार होने दो पार्टमेंट में आके एक दिन नहीं कहा कभी प्रेस कांफरेंस करके नहीं कहा कभी लोकों से मिलके नहीं कहा सिर्फ केवल ओ अपनी मन की बात रेडियो से कहते हैं या नहीं तो जहां पर उनको मौका मिला तो बड़े भाशनों मे कहिके उसको खतम कर देते हैं तो इसलिए हमको मजबूत बनके आगे के जो 2019 का एलेक्षन है उसके उपर ध्यान रखके ऐसे लोगों को सबक सिखाने का हम सब भीड़ा उठाएं और मजबूत बनें और ज़्यादा वक्त नहीं लेता मैं दो तीन चीज़े आपके सामने रख लगना चाहता हूं क्योंकि वो बार-बार यह कहते हैं अंबेडकर जी को कांगरेस ने अन्याय किया और उनको उनकी फोटो भी सेंट्रल हाल में नहीं लगने दी यह चोटी सी बाते उन्हों कहते हैं लेकिन डाक्टर बाबावा साब अंबेडकर का फुतला जिसको जिसका दर्शन हजारों लोग चोदा एप्रील को लेते हैं पार्लमेंट के सामने वो किसने लगाया वो कौन से जमाने में हुआ और चोदा एप्रील को चुटी के तावर पर किसने मनाया तो यह सारी चीजे हैं और बाबा साब अंबेडकर को समीदान बनाने के लिए कॉंग्रेस कांग्रेस पार्टी के लोग नेता पंडी जवरला लेरू जी बल्लबै पटेल राजेंद प्रसाथ महात्मा गांदी जी यह सभी नेताओं ने मिलके समीदान बनाने का काम उन पे सोपा उसलिए बाबा साब हम बेड़ कर यह कहते हैं उन्हें के शब्दों में मैं कहूंगा कि वो यक है कि आज जो समीदान बना है एक कांग्रेस पार्टी के कोपरेशन से बना है और कांग्रेस पार्टी अगर मदत नहीं करती यह समीदान इस देश में नहीं आता यह उनके लब्जा है और मैं व अंगरेजी में आपक सामने रखंगा, there would have been nothing but Chavos. This possibility of Chavos was reduced to nil by the existence of the Congress Party inside the Assembly, which brought into its proceedings a sense of order and discipline. It is because of the discipline of the Congress Party that the drafting committee was able to pilot the Constitution in the Assembly with the sure knowledge as to the fate of each article and each amendment. The Congress Party is therefore entitled to all the credit for the smooth sailing of the dropped Constitution in the Assembly. Toh Samidhan ko lane mein Congress ka haath hai, agar Congress support nai kerti, Congress madad nai kerti, yeh Samidhan nahi ban saktah tha, yeh kainah Baba Saab Ambedgar ka hai, और आप kaitate ho, Baba Saab Ambedgar ko unhoon ne sannwaan nahi di, aray sirp aap Baba Saab Ambedgar ke photo ko maata take nai se, sabka uddar honne waala nai hai, agar uddar aapko karna hai, Be Baba Saab wa at gauti연, to tegen que geasa a yourself aPs mahi ko sa ra hai, ki Baba Saab Ambedgar, ребå, al Chocolate kare ha, Allah usbust ka ta, Ab disfrut ka doona closing Lautai, Allah usbust ka saat tankar, Diamudashi wala имеwe, jiwa grants kao uchwaal kuo, ki Baba Saab Ambedgar jho, our governmentaw ban tar给 kim week ca Massachusetts, क्योंकि मनुवाद में तो हमारा विश्वास नहीं है और विश्वास करना भी नहीं चाहिए जो मनुष्य बनना चाहता है मानुष्य अधिकार चाहता है वो तो मनुसमुर्दि के तरप नहीं देखेगा लेकिन BJP के लोग, RSS के लोग ये मनुस्मूर्दी को फिर से लाना चाहते हैं और जब इस देश की समिदान बनी उस वक्त RSS की जो एक पेपर है खास कर मौट पीस कहते हैं उसने क्या कहा उसने ये कहा समिदान जो लाया गया है ये बेकार है और हिंदू धर्म के खिलाफ है जब बाबा साब हम बेड़कर हिंदू कोड बिल लाए थे उस वक्त भी उन्होंने यही कहा कि ये जो हिंदू कोड बिल है हमारे देश के हमारे उसुलों के खिलाफ है और मनु तत्व के खिलाफ है, ऐसा उन्होंने लिखाता, अगर किसी को चाहिए, तो मैं वो सारे चीज़े मैं आपको देंगा, तो ऐसी बाते करने वाले लोगों के साथ, अगर हमारे लोग देंगे, उनको समझाईए, उनको कहिए, हमारा स्थित्व, इस समिधान को बचाने म हैं, इसलिए हमको यह जो अपने और्गनाईज किया, मैं बार बार आपको धन्यवाद देता हूँ, कि यहां से हर द्याद को जाना चाहिए, समिधान के बारे में, समिधान बचाने के बारे में, तो आखरी, मैं इतना यह कहूंगा, एक उनके बारे में, जिसने एक बात कही है वो आपके सामने कहे कर मेरे बात को खतम करूंगा अभी लंबा वाशन नहीं करता क्योंकि हमारे अद्देख्षाहें उनकी बात को भी आप सुनना है तो मैं किसी ने लिखा है और मुझे भेजा है तो उद्रा ही पड़के मैं मेरे वाशन को खतम करूंगा मेरे भीम ने आँख खोली हर कोई इनसान बन गया मेरे भीम ने जुबा खोली हर कोई तुफान बन गया मेरे भीम ने किताब खोली हर कोई विद्वान बन गया मेरे भीम ने कलम खोली और इस देश का सविदान बन गया और और इस समिदान की वज़े से अपने को गरीब बताने वाला आज इस देश का प्रदान मंत्री बना तो ये समिदान है गरीब को प्रदान मंत्री बनाता है ये समिदान है पार्लमेंट मेंबर बनाता है ये समिदान है आपको MLC बनाता है इसलिए इसकी रक्षा करना हमारी रक्षा हम कर लेना है तो इसलिए मैं ज़्यादा वक्त न लेते हुए इतना कहूंगा कि इसको आगे बढ़ाना है, मजबूत करना है और कांग्रेस एक ही पार्टी ऐसी है देश में जो हमारी इपाज़त कर सकती है मैं दावे के साथ कहिता हूँ और इसके लिए मेरे पास बहुत से आर्गुमेंट भी है लेकिन इस आपका वक्त ज़्यादा न लेते हुए मैं इतना ही कहूंगा कि हम सब मिलके चले तो कोई बड़ी बात नहीं है फिर से हम हुकमत में आएंगे और बाबा साब के विचारों को हम पूरा अमल में लाएंगे जय ही जय ही जय ही जय ही